फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आपका deep family vlog में स्वागत है। हैप्पी सावन। और सावन के दिन चल रहे हैं तो सुबह उठ के हमने सारा काम किया और मंदिर गए और अब नाश्ते की तैयारी कर रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस जगह सब संगे साफ़ सफ़ाई हो गई है और देखिए बर्तन साफ़ कर रहे हैं सुबह के। सुबह जो चाय सुबह छः बजे पी है सबने और ये दूध गर्म हो गया है तो इधर हम पहले बर्तन साफ़ कर लेते हैं, उसके बाद करेंगे जो।
देखिए फ्रेंड्स, हमने बर्तन साफ़ कर लिए और इधर आटा छान लिया। आटा गूंद के रख देंगे और हम देखिए फ्रेंड्स, हमने आटा गूंद दिया है और इसे साइड में कर देंगे। तो देखिए अब जामुन का सीज़न चल गया है तो जामुन है ये। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जामुन लाए थे रात तो अब हम दे देते हैं सबको। और इधर चाय बन रही है मम्मी की। और देखिए फ्रेंड्स, आज हम सीताफल बनाएँगे। ये नाश्ता भी हो जाएगा और दोपहर की सब्ज़ी भी हो जाएगी। तो हम सीताफल को काट लेते हैं और इधर मम्मी को चाय दे के आते हैं। तो इधर चाय भी तैयार हो गई और ये सीताफल हमने ऐसे टुकड़ों में काट लिया। अभी छोटे छोटे टुकड़ों में काटना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया और अब हम सब्ज़ी इन्हें मतलब छोकेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने एक टमाटर और दो चार हरी मिर्ची वो पीस ली थी और हम सूखा धनिया ही यूज़ करते हैं। मतलब मार्केट से पैकेट या पिसा हुआ धनिया नहीं लाते, मोटे वाला धनिया लाते हैं और इसी को ही हम पीस लेते हैं। और इसी में पहले ले आई थी मम्मी पिसा हुआ तो उसके ऊपर हमने यही डाल दिया। तो हम घर पे ही खुद पीस लेते हैं। तो इसी में टेस्ट आता है सब्ज़ी में और जो मार्केट से लाते हैं उसमें टेस्ट नहीं आता। तो देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पर मसाले कटोरी में डाल लेंगे सारे। इधर नमक, मिर्च, हल्दी और अमचूर ये सब डाल लिए। उधर ही छोंकने का सामान रख दिया है, मेथी और थोड़ा सा जीरा और सौंफ इसमें फ्राई करेंगे हम। तो इधर ये पेस्ट भी डाल देते हैं पहले मसाले डालेंगे, मसाले भी भुन जाएँगे और फिर ये टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। आ, आपकी इच्छा है टमाटर डाल सकते हो, वरना हमारे यहाँ डालते नहीं है, लेकिन मैंने डाल दिया एक। आ, और और तरीके से भी बहुत तरीके से बनता है ये सीताफल की सब्ज़ी। और हम मतलब उबाल के भी बना सकते हो उसे और बिना उबले भी बना सकते हो।
जैसा आपकी इच्छा हो ऐसे बना सकते हो, लेकिन हम ऐसे बनाते हैं। और ज़्यादा वो टाइम हो तो हम फिर अच्छे से ही इसे चार पांच टमाटर से फ्राई करते हैं तो वो अलग टेस्ट बनता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम चीनी डालना भूल गए थे मसालों में ही, लेकिन अब डाल रहे हैं। फिर हम इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हमें बिल्कुल सूखा बनाना है ये। तो देखिए फ्रेंड्स, इधर हमारे बाहर काम चल रहा है गाय के छप्पर के लिए, तो उनके लिए चाय बन गई है। तो हम चाय डाल रहे हैं, चाय डाल के मम्मी को दे देंगे। तो देखिए मम्मी यहाँ पर गीता सुन रही है। ये गीता और तरह की है जो मतलब माइक होता है एक, और टच टच करने से ही तो पूरा दोहा बोलते हैं ये श्लोक। मतलब इसमें भजन भी है और अध्याय पूरे सुन सकते हैं जैसे भी है। तो आपको सुनवाते हैं, देखिए।
दुर्योधन का हित चाहने वाले उन राजाओं को देखना चाहता हूँ जो युद्ध करने आए हैं। संजय ने कहा, हे भारत, अर्जुन ने।
और देखिए फ्रेंड्स, हम फिर किचन में आ गए और इधर सब्ज़ी छोंक दी थी हमने और आटा तो हमने पहले ही गूंद दिया था, तो इसलिए हम अब साफ़ सफाई कर देते हैं। जो भी मतलब डस्टिंग वगैरह होती है किचन में वो हम साथ साथ करते रहते हैं, तो एकदम ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता। और जो ये स्लेब है इसे भी हम साथ साथ साफ़ करते रहते हैं और सामान सेट करते रहते हैं कि सामान भी सेट होता रहे और इधर खाना भी बनता रहे और बर्तन भी हम साथ साथ साफ़ कर देते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, इधर सब्ज़ी बनाई थी और उसके बर्तन हो गए थे, तो इसे भी हम साफ़ कर देते कर देते हैं। इससे ये होता है कि किचन में ज़्यादा काम नहीं फैलता और साथ साथ सारा काम होता रहता है और खाना भी बन जाता है। लेकिन ज़्यादा जल्दी हो तो तब नहीं हो पाता, लेकिन हम सुबह भी ऐसे ही करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो हमने बर्तन साफ़ किए थे वो स्टैंड में लगा दिए हमने सारे। और अभी बारिश आ ही रही है, अब तो बंद हो गई थी लेकिन आ रही है बारिश, धीमी धीमी आ ही रही है बारिश अभी तो। और देखिए फ्रेंड्स, ये हमने यहाँ से बैठक का सामान निकाल दिया जो सोफ़े वगैरह है, क्योंकि यहाँ पर गायें बांधनी पड़ती है बारिश में। उधर सेटिंग चल रही है गाय की, तो छप्पर वगैरह गिर जाएगा तब उसके बाद वहाँ पर बंधेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हम अपना रूम साफ़ कर लेते हैं क्योंकि विनायक लेट उठते हैं। वो रात भी बड़े परेशान किए उसने क्योंकि लाइट नहीं थी, तो काफ़ी लेट सोया तो लेट तक उठा। तो अब हम रूम साफ़ कर देते हैं क्योंकि हमने सब तैयारी कर दी।
अभी किसी को खाना नहीं खाना था तो पहले हम रूम साफ़ कर लेते हैं। तो हम रूम साफ़ कर रहे हैं। ये बेड शीट वगैरह हम साइड में ही रख देते हैं, क्योंकि बेड बार बार खोलने में परेशानी होती है। और जो ये डेली यूज़ की है हम बेड पे ही एक साइड में कर देते हैं और जो सीट है वो बिछाते हैं, क्योंकि बेड सीट या गद्दा विनायक कभी कभी सुसु कर देता है तो वो नीचे ना जाए, वो सीट पे ही और जो ये दरी होती है इस पे रुक जाए तो इन्हें हम डेली वॉश करके डाल देते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा रूम यहाँ पर सेट हो गया है बिल्कुल। आप देखिए, ये रूम सेट हो गया। डेली का हमारा यही काम होता है, किचन का काम साथ साथ घर की सफ़ाई। और देखिए फ्रेंड्स, हमने आज ये हल्का लाइट कलर सूट पहना है और इसके नीचे ट्राउज़र है ये। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी सब्ज़ी भी तैयार हो गई है और विनायक को हम दूध दे रहे हैं।
लो।
तो देखिए
ये नंगू पंगू बेटा है, ये बूबू पीता है। अभी इतनी लेट उठे हैं ये सो के महाराज जी, इतनी लेट उठते हैं विनायक, है ना?
देखिए फ्रेंड्स, अब हम रोटी बनाने स्टार्ट कर दी और हम रोटी बना लेते हैं जल्दी से, क्योंकि अब सब खाएँगे खाना। नाश्ता बस, नाश्ता और लंच एक ही बार हो जाएगा। और जो सुबह ये ऑफिस जाते तो जल्दी हो जाता। आज छुट्टी कर ली इन्होंने, क्योंकि आज बारिश थी और गाय की ज़्यादा वो दिक्कत हो रही थी, तो इस वजह से गाय की सेटिंग करनी थी, उधर छप्पर लगाना था, तो इस वजह से तो हमने गाय की रोटी निकाल दी पहले। और अब ये हम मम्मी जी को देने जा रहे हैं। मम्मी भी नहा धो के आ गई थी, तो मम्मी बाहर जा रही थी। तो देखिए फ्रेंड्स, इधर सारा खाना और सब तैयार हो गया था। तो फिर उसके बाद हमने सेक पिया, क्योंकि हमारे सावन के व्रत चल रहे हैं तो हम खाना नहीं खाते दिन में और एक टाइम खाते हैं। तो ये विनायक बेड पे बैठ के खेल रहे हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये बच्चे अंदर बाँध दिए क्योंकि बारिश आ गई तेज़, और मम्मी और गाय को लेके आ रही है, इधर साइड में बांधेंगी कमरे में। और बहुत परेशानी हो रही है, उधर पानी भर गया है बहुत ज़्यादा, गौ माता की के लिए बहुत दिक्कत हो रही है।
लेकिन कर रहे हैं हम व्यवस्था, हो जाए बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये क्योंकि दूसरों का प्लॉट है, इस वजह से हम ज़्यादा कर नहीं पाते। और अपने में अभी इतना वो नहीं बना हुआ है कि हम अंदर बाँध ले। उस तरीके से करते हैं व्यवस्था। देखिए विनायक ये खड़े हैं, ये भी देख रहे हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये सब अंदर बन जाएँगे, इन्हें ठंड लग रही थी। और ये देखिए विनायक नहा रहे हैं बारिश में, खूब मज़े ले रहे हैं बारिश में नहाते वक्त। <laughs> कह रहे थे मम्मा नहाएँगे, तो हमने कहा नहा लीजिए। आज ये भी पूरा दिन गाय की व्यवस्था में लगे हुए हैं। उधर आपको एक वीडियो में दिखाया था हमने सेटिंग, उधर साइड में एक प्लॉट है, उसमें व्यवस्था कर रहे हैं, वो भी हमारा नहीं है, वो भी और किसी का है। तो देखिए आगे फ्रेंड्स।
इस ब्लॉग में इतना ही। आपको ये ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेंगे। बाय।